नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल जॉब इन्फॉर्मेशन आपका स्वागत है। देखिए यहाँ पर एक नया अपडेट लेकर के आए हैं दोस्तों हाईकोर्ट के द्वारा कि हाईकोर्ट ने नए सिरे से विज्ञापन जारी करने को कहा गया है। देखिए सत्रह सौ अड़सठ अमीन पदों की नियुक्ति का विज्ञापन रद्द हो गया है और फिर से प्रक्रिया जो है कहा गया है यहाँ पर चालू करने का। देखिए पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार के राजस्व विभाग की ओर से बिहार में सत्रह सौ अड़सठ अमीन के रिक्त पड़े पद पर जो है बहाली के लिए जनवरी 2020 में निकाले गए विज्ञापन को जो है रद्द कर दिया गया है। हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया है कि वह नए सिरे से अमीन के रिक्त पद पर यहाँ सत्रह सौ अड़सठ पदों पर बहाली के लिए तीन महीने माह में देखिए विज्ञापन प्रकाशित कर नियुक्ति की प्रक्रिया यहाँ पर शुरू करें। यानी तो तीन महीने के अंदर जो आप लोग का सत्रह सौ अड़सठ अमीन पदों पर देखिए दोबारा बहाली आने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ जो है जो बहाली चल रही थी वह प्रक्रिया जो है फिलहाल स्थगित कर दिया गया, निरस्त कर दिया गया वैकेंसी को, और दोबारा दोस्तों निकालने बोला गया है कि बीस जनवरी 2020 को जारी हुआ था विज्ञापन। देखिए आठ से बारह अगस्त तक यहाँ ऑनलाइन हुआ था और चौबीस अक्टूबर 2021 को बीसीआई ने जारी किया था परिणाम, और सात और आठ दिसंबर को होनी थी काउंसलिंग। तो इस तरह के दोस्तों आप लोग का जो है यहाँ पर निरस्त कर दिया गया वैकेंसी को। कुछ क्या कारण, तो चलिए देखते हैं। जस्टिस पी बी बंजथरी एकलपीठ ने याचिकाओं पर राम बाबू आज़ाद तथा अन्य के दायरे पर रीट याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए यह निर्देश दिया कि राज्य राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग द्वारा पिछले 20 जनवरी को सत्रह सौ अड़सठ अमीन पदों के लिए विज्ञापन जारी किया था। इसके तहत बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा इस वर्ष 8 से 12 अगस्त तक ऑनलाइन परीक्षा ली गई थी। चौबीस अक्टूबर को परीक्षा यहाँ पर जारी किया गया था। फिलहाल सात और आठ दिसंबर को चयनित आवेदनों की काउंसलिंग की तिथि यहाँ पर निर्धारित थी।